तो मैं आपको ले चलता हूँ यहाँ पर बिलवाडा के SK इंडस्ट्रीज पर चलिए मैं आपको लेकर चल रहा हूँ यहाँ पर अंदर की तरफ आईए आप यहाँ पर पूरा काम चल रहा है बहुत सारी आवाजे आरी होगी आपको यह काम चल रहा है इदर देखें आप पोर मैं मिला देता हूँ यहां के इसके इंडस्ट्री की जो डाइरेक्टर है उन्से और उन्से बहुत में बाते करते हैं अपना आगे और देखते हैं कौन-कौन की मशीन भी बन दिये सबको तो सभी साथ चो मैं सबसे पहले आपको मिलाने वाला हूँ इसके इंडस्ट्री के डाइरेक्टर सर से तो सर आपको बहुत-बहुत स्वागत है चैनल पर नमस्कार सर सबसे पहले आप परिच्छे दे दिजिए हमारे जो जितने विवार्स हैं उनको राजंदर फर्मा राजस्तान विल्वारा से आप सबका स्वागत करता हूं मैं दोस् को यहां पर आने का मौका दिया यानि कि वीडियो देखेंगे सार यहां पर आये हैं तो अब आपके फैक्टरी का विजिट करते हैं सबसे पहले क्योंकि मैं अगर किसी के भी वीडियो अगर मैं पब्लिस करूंगा तो लोगों को एक बार ट्रस्ट होना चाहिए कि क्या वह हम आप लोगों के लिए तयार कर रहे हैं जो जम्मू से कन्या कुमाई तक हर आधिमी को जुरुत है आईए आपको एक एक रोजगार के लिए ले चलते हैं सीधा फैक्टरी के अंदर आपको मैंनी फैक्टरिंग भी दिखाएंगे काम किस तरह होता है वो सब कुस दिखाए कई आप Amp Ne Defusion आई तो जोस्तो यहांसे शुरुआद होती हैं वर्ट्शॉप की यहांपर सारी आप देखां रहे हैं यहां पर पूरी फैक्टरी लगी हुए यहां पर आप देख पा रहे हैं सारी मशीनरी बगरा बन रहे हैं तो सर्जी जैसा कि मैंने काफी दिनों से सुन रहा हूं कि बिलवाडा में एक एसी इंडस्टी जहां पर 60-60 क्या सोफ परकार की मशीनरी बनते हैं आज मतलब मुखा मिला है तो आटे नहीं नहीं हो पाएगी लेकिन कुछ नाम बताते जाएक आप यह मेशीन पतल दोना कि मेशैन है कपूर की मशीन है यह सभेया बनाने की मेशीन है यह लॉंग कोटन विग बनाने की मेशीन है यह मिक्सर है और यह मसाला मिक्सर आटा चकी दोनों है आप देख रहे हैं आपे और यहां आपके सामने जो दिखरी ही यहां मिल जाएगा आपको दाल मिल का प्लांट पूरा यह इसके पानी पाउच की मशीन है यह जो आपने मार्केट के अंदर गुडिया के बाल आते हैं यह उसकी मशीन है जो मेले आदिम यह पॉपकोन की मशीन है फोला था कि गो घॉक्स मशीन दिखाऊंगा यह रही आपके गो कास्ट मसीन और और इदर की तरफ देखते हैं अपना तो अपनी की मशीन और यह देख लिए काफी सारी मशीन हैं नाम बताते जाऊंगा आप सुनते जाहिए इदर आप आएंगे तो और बहु आपके जो किसान साथ्यों आपके लिए बहुत जबर्दस मशीन है यह वह मशीन है जिसमें तार बंदी के लिए आप वायर वाले जो अपने तार की जो कडिया वाली जो जाली होती है वह जाली इसी मशीन में बनती है अपर बेग की मशीन जो पेपर क्लाश्टिक हर्च के बंद हो चुका है ठीक है उसी उपरांद अपने पेपर बेग मशीन तयार कर रहे है जो आम लोग भी इसको आरम से परचेज करकर अपने शेत्र में लगा सकता है जरौत को पूरी कर सकता है सबसे बड़ी बात इसका रोव मेटल आपको असानी से मिल जाएगा इसके सारी हर चीज हमारे आपको अवलेबल मिलेगी इसके साथ ही बहुत ही शांदार तरीके का प्रोजेक्ट जो आपके सामने हम देने जा रहे है वह यह मिट्टी की इड़ बनाने के मशीन है आप इस म मिट्टी वगरे डालते हैं और इंट बनके तयार हो जाती है पूरे यह पर इसको आप कहीं भी लेजा सकते हो इसमें बड़े बड़े टायर लगे दूसरा इसके अंदर बिना इलेक्ट्रिक के भी काम हो सकता हमने इंजन लगा रखा है और आप इसको इलेक्रिक मोटर के द और इसके साथ हम आप जितनी चाहें उतनी डाई दे रहे हर डाई का मात्र पच्ची सो रुपे रखा है आप चाहें जितनी डाई ले सकते हैं यहां पर आप देख पा रहे हैं सारे स्टाप के यहां पर कैबिन बने हुए हैं उधर से लगा कर इधर तक कितने सारे कैबिन ब इसके द्वारा आपको आटा गूंद कर तयार होगा और इसी के द्वारा आपको छोटे-छोटे लोए आप जिस साइट के चाओ के बना कर मिल जाएंगे दोस्तों ये फैक्टरी पूरी दिखाने का कारण यही है कि आप बिंदा सोकर बिना सोचे समझे आप निश्चिन दोकर अपना काम करें क्योंकि दोस्तों उद्वारा आतमी को जरुत है रोजगार आतमी को जरुत है आप पूरी फैक्टरी देख चूकए हो हर एक प्रोडिम हमने दिखा ए और एक इक प्रोडिम का आप को वीडियो मेवाडी जी के यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा और आप आप वहां से भी देख सकते हैं और यां आकर भी संपर कर सकते हैं यह इस वीडियो आपको हमारा देने का shift का रएक कि आप अकेले आसके शबको साथ महीं ला सकते और सबको आप ये वीडियो दिखा सकते हैं और ये उद्योग आप अपने परिवार गर्षैत्र में सब को आप यह इस यूटूब चैनल के माद्यम से दिखाएं ताकि हर आजमी को रोजगार मिले दोस्तों इसके साथ ही हम दे एक ऐसी मशीन जो 20 प्रकार के प्रोडेक्ट तयार करती है इसका पूरा का पूरा वीडियो हमने इस्पेशल दिया है आप लोगों के लिए और यह क्या तयार करती है आप यह देखें और आप हमारे कस्टमर के एर पर बात करें जो आप नीचे नंबर देख रहे होंगे उनके आपको सपोर्ट मिलता आपको सारा सब कुछ अनुबह हो जाएगा आईए अपने कोल सेंटर दोस्तों बात करने वाले हैं कोल सेंटर के बारे में कैसे आपको एसके इंड़ेस्टिस की तरफ से मदद मिलेगी तो सर बताइए कि आपके जो कॉल सेंटर पे जितना भी जानकरी बेकाई दर निशुलक दी जारी उसका कोई सुलक नहीं है आप किसी भी मशीन के उद्योक के बारे में ठीक है आप निशुलक जानकरी ले सकते हैं यहां से हर प्रकार से दूसरा हर भाई को इदर रोजगार के लिए कोर्स करना पड़ता है या कई भार जाना आपको किसी प्रकार की परेशा नहीं है आप करे या ना करे उद्योक लगाए या ना लगाए यह कोई मान्या नहीं रखता है आप उद्योक की जानकारी लें उद्योक को समझें और आप खुद भी एक बार यहां आएं तो दोस्तों आपने पूरी फैक्टरी का वीडियो लगाए आपके सपोर्ट के लिए और आप कॉल करके पूछ सकते हैं सारी जनकारी ले सकते हैं तो वीडियो कैसा लगा आप कामेंट करके हमें ज़रूर बताए और वीडियो को कर दीजए लाइक और चैनल पर नहीं है सबस्क्राइब करें साथ में बेल आउकन ज़रू दब